बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि overseas east Harmony park block में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है। इसके अलावा कि overseas east Harmony park block में जो विलास कंस्ट्रक्ट होने थे उनकी डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है और overseas east Harmony park block में पोजेशन जो है वो कब तक ऑफर किया जाएगा सोसाइटी की तरफ से। Even though overseas east Harmony park block और ओवरसीज़ प्राइम को, ओवरसीज़ प्राइम वन को आसपास ही लॉन्च किया गया था, लेकिन ओवरसीज़ प्राइम वन में पोजेशन ऑफिशियली ऑफर कर दिया गया है। जिन मेंबर्स के वहाँ पे प्लॉट्स हैं वो अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट में अभी तक कोई पोजेशन जो है ऑफिशियली ऑफर नहीं किया गया। बैलेटिंग कर दी गई है, मेंबर्स को प्लॉट नंबर एलोकेट हो चुके हैं, लेकिन अभी तक ऑफिशियली इसका पोजेशन जो है ऑफर नहीं किया गया। तो आज के इस वीडियो में इस हवाले से तमाम डिटेल्स डिस्कस करेंगे कि इस वक्त ऑन ग्राउंड स्टेटस क्या है overseas east Harmony park block का। Overseas east Harmony park block की लोकेशन की अगर बात करें तो आपका ओवरसीज़ ईस्ट सेक्टर ई के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे इसकी लोकेशन बनती है और ऑपोजिट साइड पे लोकेशन बनने के साथ साथ इसकी बहुत ही प्राइम लोकेशन का एक एडवांटेज ये भी है कि बिल्कुल बैक साइड पे इसके चहान डैम लोकेटेड है। तो Islamabad की प्रीमिसेस में रहते हुए आपको एक ऐसी सोसाइटी, एक ऐसा ब्लॉक जहाँ से आपको वो भी कम लो इनकम ब्लॉक जहाँ से आपको वाटर फ्रंट भी हो, यानी कि आपको एक वाटर बॉडी की भी व्यू मिलता हो और दूसरी तरफ आपको पहाड़ों का व्यू मिलता हो, एक वैली टाइप व्यू बनता हो, तो दोनों लिहाज से बड़ी फिजिबल लोकेशन बनती है overseas east Harmony park block की। सेंट्रल की लोकेशन भी बहुत अच्छी तरह से सोसाइटी ने उसको डेडिकेट किया है कि ओवरसीज़ सेंट्रल में जो लोकेशन इसकी रखी गई है वो भी बहुत अच्छी लोकेशन है। लेकिन overseas east Harmony park block की लोकेशन बहुत ज़्यादा प्राइम लोकेशन है इन अ सेंस के दोनों साइड से आपको जो आपको लिविंग पॉइंट से दो बेनिफिट होते हैं सबसे बड़े वो होते हैं कि आपको एक तरफ से आपको पहाड़ों का व्यू मिलता है और दूसरी तरफ से आपको एक वाटर फ्रंट का व्यू मिलता है। दोनों लिहाज से बहुत ही प्राइम लोकेशंस बन जाती हैं। इससे पहले कि मैं आपको डिटेल्स एक्सप्लेन करूँगा, सबसे पहले देखते हैं गूगल अर्थ लोकेशन पे कि overseas east Harmony park block कहाँ लोकेटेड है और उसके बाद मैं बाकी चीज़ें इसकी वहाँ पर डिस्कस करेंगे। इस वक्त हमने स्क्रीन पे overseas east Harmony park block और दूसरा overseas central Harmony park block दो मैप देख सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं overseas east Harmony park block की जिसकी आज की वीडियो है उस हवाले से डिटेल एक्सप्लेन करूँगा कि इसकी लोकेशन कहाँ पर बनती है। Overseas east Harmony park block की लोकेशन मैंने जैसे वीडियो के स्टार्ट में बात की कि बिल्कुल ओवरसीज़ ईस्ट के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे, यानी कि जहाँ पे ब्लॉक ई बनता है, ब्लॉक ई के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे मास्टर प्लान मैं शो करता हूँ, उससे आपको आइडिया हो जाएगा। ये हार्मनी पार्क ब्लॉक की लोकेशन है जो आपका ओवरऑल मास्टर प्लान में डिक्लेयर्ड है और ये ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक ई के बिल्कुल एग्जैक्ट ऑपोजिट साइड पे है। जिसका मैं पहले जिक्र कर रहा था कि यहाँ पे overseas east Harmony park block में तकरीबन वैली टाइप व्यू बनता है और इसके बिल्कुल बैक साइड पे मैं मैप को थोड़ा लाइट कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो सके इसमें कि इसकी बिल्कुल बैक साइड पे चहान डैम लोकेटेड है। यानी कि अगर लेट्स से ये लोकेशन है तो half of the location is surrounded by water. ये आप देख लें सारी वाटर बॉडी है बैक साइड पे इसकी और ये सारी वाटर बॉडी है। और यहाँ पे डेवलपमेंट भी काफ़ी तेज़ी से हो रही है, यानी कि इस तरफ जो जहाँ पे सोसाइटी ने फ्यूचर में कमर्शियल प्रोजेक्ट्स लॉन्च करने हैं जिसमें लामायर है और इस तरह के डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हैं जो डैम फेसिंग होंगे, उस प्रोजेक्ट पे भी काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट पे काम हो रहा है। इनफैक्ट जो लामायर की जो पार्किंग है यहाँ पे, ये गूगल अर्थ पे इमेजेस अपडेटेड नहीं है, जब ये अपडेटेड होंगे तो आप इटसेल्फ घर बैठ के भी टैली कर सकते हैं कि ये वाला सारा एरिया जो पार्किंग के लिए रिजर्व है इसकी प्रॉपरली कारपेटिंग करके प्रॉपर अलाइनमेंट कर दी गई है, लाइंस लगा दी गई हैं यहाँ पे कि यहाँ पे रिजर्व पार्किंग होगी। इस तरह यहाँ पे overseas east Harmony park block की लोकेशन की बात करें तो ये एग्जैक्ट इसकी लोकेशन बनती है। ये ओवरऑल मैप है। इसकी अगर चार साइड्स की बात करें, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ की, तो ऊपर वाली साइड पे इसके देखें तो आपको मोटरवे वाली साइड मिलती है, यानी यहाँ से एग्जैक्ट ऑपोजिट साइड पे ये सारी एम टू मोटरवे गुजर रही है। और यहाँ से अगर आप देखते हैं तो ये कटी पहाड़ी वाला एरिया है, इस एरिया से गुजरते हैं तो यहाँ पे कटी पहाड़ी है और यहाँ पे सारी खैरी मूरत रेंज है। यहाँ से आपको काफ़ी अच्छा व्यू मिलता है ऊपर नॉर्थ वाली साइड से। ईस्ट साइड की अगर बात करें तो ईस्ट साइड पे इसके चहान डैम बनता है, बिल्कुल एडजेसेंट, यानी बिल्कुल जहाँ पे प्लॉट्स हैं उससे बिल्कुल एडजेसेंट यहाँ पे वाटर बॉडी है। अगर हम इसकी वेस्ट साइड पे बात करें तो वेस्ट साइड पे already overseas east block E located है, जहाँ पे विलास भी बन रहे हैं और प्लस फाइव मरला के प्लॉट्स भी हैं। और अगर हम साउथ साइड की बात करें, साउथ साइड पे इसके चाहान डैम के साथ लामायर जो कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट है वो प्लस यहाँ पे आर वन रोड की एक्सेस बनती है। तो ये ओवरऑल इसकी लोकेशन की बात हो गई कि इसकी लोकेशन ओवरऑल डेवलपमेंट वाइज यहाँ पे क्या स्टेटस है। इवन दो ये गूगल अर्थ पे इमेजेस अपडेटेड नहीं है, पर फिर भी मैं इसको टैली करने की कोशिश करता हूँ। गूगल अर्थ पे जो टाइम लाइन है उसके मुताबिक यहाँ पे डेवलपमेंट जो है रिसेंट डेज में कितनी डेवलपमेंट हुई है। ये मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन की इमेजेस हैं। जो लेटेस्ट इमेजेस पे अपडेटेड पड़ी हुई हैं वो हैं नवंबर 2021 की। तो अभी हम सितंबर 2022 में हैं, तो तकरीबन आठ माह से नौ माह दस माह गैप कर लें अभी भी जिस करता है यहाँ पे डेवलपमेंट का, क्योंकि अभी ऑन ग्राउंड स्टेटस डिफरेंट है और यहाँ पे वैसे गूगल अर्थ पे स्टेटस जो है डेफिनेटली डिफरेंट है, क्योंकि इमेजेस अपडेट नहीं हुई गूगल अर्थ पे। ये इमेजेस जो हैं ये जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन की हैं, ये इमेजेस जो हैं जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी और ये इमेजेस जो हैं वो जून ट्वेंटी मई ट्वेंटी ट्वेंटी की हैं। जब इसको लॉन्च किया गया था अर्ली स्टेज में तो ये तब की इमेजेस हैं। April twenty twenty, then November twenty twenty one, twenty nineteen, twenty nineteen, November twenty nineteen. ये ओवरऑल इमेजेस हैं। मैं टाइम लाइन को दोबारा आगे की तरफ मूव कर देता हूँ ताकि आपको एक दफ़ा फिर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि यहाँ पे ओवरऑल चेंजेस जो आए हैं। मई, यह बनता है April twenty twenty, May twenty twenty, July twenty twenty, then January twenty twenty one, then May twenty twenty one and November twenty twenty one. ये ओवरऑल जिसकी हार्मी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट की इमेजेस हैं। इस वक्त आप जाके इटसेल्फ अपने घर पे बैठ के भी गूगल अर्थ पे इसको टाइमलाइन पे ना देख सकते हैं इसको। तो ये ओवरऑल इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस है overseas east Harmony park block में। Again back to real time footage और इस वक्त स्क्रीन में दोबारा overseas east Harmony park block की फुटेज देख सकते हैं। अब करते हैं ओवरऑल डेवलपमेंट की बात कि जब से लॉन्चिंग से लेकर अब तक तकरीबन डेढ़ पौने दो साल गुजर गए हैं और ऑन ग्राउंड स्टेटस क्या है डेवलपमेंट का। एक होता है कि फिजिकली सोसाइटी की तरफ से जो मेंबर्स को अब्लाइज किया होगा इन टर्म्स ऑफ बैलेटिंग, यानी कि यहाँ पे पाँच साढ़े तीन वाला का प्लॉट जो सोलह लाख दस हज़ार रुपये का लॉन्च किया गया था, और अभी यहाँ पे इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस ये है कि तकरीबन जो अर्थ वर्क है बेसिकली इनिशियल जो ब्राउनिंग का काम है सिर्फ वही हुआ है। इसके अलावा जो नंबर वन क्वेश्चन पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है इनफैक्ट, कि जो यहाँ पे हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट में थ्री पॉइंट फाइव मरला और फाइव मरला के विला अपार्टमेंट बने थे, उनका क्या बना इस वक्त ऑन ग्राउंड पे, इवन तो उनकी बुनियादें भी नहीं रखी गई। नंबर टू ये पूछा जाता है कि साढ़े तीन मरला के जो प्लॉट थे इस ब्लॉक में उनकी डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। तो डेवलपमेंट के लिहाज से ब्राउनिंग का काम हो चुका है, तकरीबन थर्टी थर्टी फाइव परसेंट जो मुश्किल काम होता है वो हो चुका है। बाकी इसके बाद में क्योंकि छोटा सा ब्लॉक है, हार्डली इसमें कोई पाँच छः स्ट्रीट्स हैं और पाँच छः लेन्स हैं, तो मेरे ख्याल में सोसाइटीज़ को डेवलप करना चाहे तो शायद ये तीन महीने की बात भी नहीं है कि पूरा ब्लॉक का पोजेशन हैंड ओवर किया जा सकता है। बट इस वक्त साइट पर डेवलपमेंट की अपडेट ये है कि साइट पे हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट में स्ट्रीट्स की जो कटिंग का लेआउट प्लान है वो शुरू नहीं किया गया, ना स्ट्रीट कॉम्पैक्शन का काम शुरू किया है, ना स्ट्रीट लाइट्स लगी हैं, ना ओवरऑल डेवलपमेंट में सीवरेज की लाइन बिछाई गई है। इस तरह की जो बाकी चीज़ें हैं वो अभी तक पेंडिंग है। बट फिर भी ओवरसीज़ में हार्मनी पार्क ब्लॉक की मैं इन्वेस्टमेंट को सजेस्ट करूँगा, क्योंकि इस लिहाज से देखा जाए कि अगर लेट से मैं यहाँ पे पर मरला रेट निकालूँ, नया ब्लॉक लॉन्च किया गया overseas prime two, prime two में रेट है thirty one point five lakh rupees पर मरला, thirty one point five lakh rupees five मरला प्लॉट का रेट है। और इस पर अगर लेट से मैं ओन और प्रॉफिट के मिलाऊँ तकरीबन थर्टी थ्री लाख रुपीज़ का रेट बनता है आपका पाँच मरला प्लॉट का। आप डिवाइड बाय फाइव कर लें तकरीबन आपका साढ़े छः लाख, छः लाख साठ, छः लाख सत्तर हज़ार पर मरला कॉस्ट आती है। सोलह लाख दस हज़ार वाला प्लॉट है, तकरीबन हार्डली कोई तकरीबन डेढ़ लाख प्रॉफिट के आसपास है। तो पर मरला कॉस्ट आपकी तीन अस्सी, तीन नब्बे इसके आसपास आती है। तो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से और वैसे फिजिबिलिटी के लिहाज से, क्योंकि दोनों की लोकेशन भी बड़ी प्राइम है, ओवरसीज़ ईस्ट की भी और ओवरसीज़ सेंट्रल की भी, हार्मनी पार्क की, तो दोनों की लोकेशन प्राइम होने के साथ साथ यहाँ पे आपको रेट्स भी बड़े रीजनेबल मिल रहे हैं। तो अगर आप capital smart city में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, तो आपको जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा इंटरचेंज के बाद उसी प्रॉपर्टी पर होगा। डेफिनेटली जो आपको प्रॉपर्टी सस्ती होगी, अपनी सस्ती खरीदी होगी और उसने डिमांड मार्केट की सबसे ज़्यादा आपको पता है मार्केट में डिमांड होती है छोटे प्लॉट की, जैसे पाँच मरला और साढ़े तीन मरला। जैसे ही इंटरचेंज की ऑफिशियली स्लिप इन मिलेगा मोटरवे से, तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट इस ब्लॉक को होगा। So viewers, this was it from today. अगर आप कैपिटल स्मार्ट या लाहौर स्मार्ट में बुकिंग के वाले कुछ मालूमात चाहिए तो नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।